आप सभी को मेरा प्रणाम। आशा करते हैं आप सब अच्छे होंगे। मित्रों, आज हम केशवर्धनी की बात करेंगे। Asteraceae family का प्लांट है, सुंदर पर्पल फूल आप देख पा रहे होंगे साथियों। समस्त भारत में, समस्त भारत में ये पाया जाता है। हिंदी में केशवर्धनी कहते हैं और हम लोग इसको हम centratherum_punctatum के नाम से आइडेंटिफाई करते हैं। Asteraceae कुल का ये प्लांट है। कई प्रकार से हम लोग इसको औषधीय गुणों के लिए उपयोग में ला सकते हैं। जानकारी के अभाव में हम लोग इसके औषधीय उपयोगों में नहीं ला पाते हैं। पूरे भारत में देखने को मिलता है। ये एक वीड है, खरपतवार है और आसानी से हो जाता है, प्रोपेगेट होता रहता है। लेकिन किस प्रकार से हम इसको अच्छे उपयोगों में ला सकते हैं ये आज विधिवत जानेंगे। मित्रों, केशवर्धनी इसको कहा गया है। इसके पत्र और इसके फूल, इनका आप पेस्ट बनाकर अप्लाई कीजिए, बालों की रूट्स मजबूत हो जाती हैं, आपके बाल hair_fall नहीं हो पाते हैं, स्प्लिट एंड की समस्या ठीक हो जाती है, बालों दो मुँह बाल जो हो जाते हैं वो भी दूर हो जाते हैं। और अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो आप इसका काढ़ा बनाकर भी उससे स्नान कर सकते हैं। कई प्रकार के स्किन के ऊपर होने वाले फंगल इन्फेक्शन भी, माइक्रोबियल इन्फेक्शन भी इसके काढ़े से स्नान करने के बाद ठीक हो जाते हैं और आपके बालों को नरिश करने का भी कार्य कर। मित्रों, बहुत अच्छा ये प्लांट है और उससे भी कहीं ज़्यादा इसके औषधीय गुण जो आप जानकारी के अभाव में उपयोग नहीं कर पाते हैं वो अब आप अच्छे से उपयोग में ला सकते हैं। आप बालों को इसके काढ़े से वॉश कर सकते हैं या पेस्ट बनाकर बालों पे अप्लाई कर सकते हैं। स्किन की समस्याएं हैं उनको दूर कर सकते हैं। स्किन प्रॉब्लम्स के लिए मित्रों आप इसको पेस्ट बनाकर अप्लाई कर सकते हैं। साथियों, आप क्या कर सकते हैं, घाव कई बार नहीं भरते हैं, वुंड हीलिंग के लिए भी आप इसके पेस्ट को घावों पे अप्लाई कर सकते हैं। फोड़ा फुंसी हो, पस जनित बॉयल्स की समस्या हो, इसको हम फोड़ा कहते हैं, उसको पकाकर पस को बाहर निकालने का कार्य करता है। protease_enzyme इसके अंदर पाया जाता है जो हीलिंग को बढ़ाने का कार्य करता है। कई बार घाव अगर लंबे समय तक बना हुआ रहता है, चाहे वो diabetes के कारण हो, तो उसको हमें हील करने में बहुत प्रॉब्लम होती है। ऐसे घावों को हील करने के लिए भी आप इसके पेस्ट का एप्लीकेशन कर सकते हैं, एक्सटर्नल एप्लीकेशन कर सकते हैं। मित्रों, gangrene जैसी भी अगर समस्या हो जाती है उसको भी ठीक करने का कार्य करता है।
protease_enzyme हीलिंग को फास्ट करता है। आप इसको अप्लाई कर दीजिए, इसके पत्र का पेस्ट बनाकर आप देखेंगे कि आसानी से gangrene की समस्या को भी ठीक करने का कार्य करता है। दूसरा, आप इसके एपिकल पोर्शन का ये कोमल पत्र और इसके फूल, इसका काढ़ा बनाकर साथ-साथ सेवन करते रहिए। इंटरनल हीलिंग को फास्ट करता है और एक्सटर्नली इसका पेस्ट का आप अप्लाई करते रहिए, बाहर उपयोग करते रहिए, हीलिंग को फास्ट करने का कार्य करता है। मित्रों, अगर पेट में कीड़े हैं, कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या फिर स्लीपद की समस्या है, जिसको हम elephantiasis भी कहते हैं, जिसको हम filariasis भी कहते हैं, उसको हील करने का कार्य करता है। आप इसका काढ़ा पीते रहिए, आसानी से filariasis की समस्या को भी ठीक करता है। मित्रों, शरीर के अंदर हॉर्मोन्स के डिसरेगुलेशन के कारण या हमारी प्रकृति के डिस्टर्ब होने के कारण लंबे समय तक अगर ये बना रहता है तो हमें ट्यूमर्स की समस्या भी हो जाती है। ट्यूमर्स को भी हील करने का कार्य करता है। हॉर्मोन्स के रेगुलेशन में अच्छी भूमिका निभाते हुए ट्यूमर्स को ठीक करने का कार्य करता है। कई प्रकार से हमारे लिए बहुत उपयोगी है। मित्रों, इसका काढ़ा आप पीते हैं तो तनाव को कम करने वाला होता है, sound sleep को देने वाला होता है, अच्छी नींद आपको आएगी, तनाव आपका कम होगा, anxiety कम हो जाएगी और कई प्रकार से मानसिक रोगों में, neurodegenerative_disorders में बहुत अच्छा कार्य करता है। autoimmune_disorders हों उनमें भी बहुत अच्छी एक्टिविटीज़ की देखी गई है। ख़ासतौर से arthritis की समस्या में भी इसका बहुत अच्छा प्रभाव होता है। इससे निकलने वाले तेल को आप अप्लाई कर सकते हैं और इससे आप काढ़ा बनाकर भी सेवन कर सकते हैं। इसके फूलों से निकलने वाला जूस एरोमेटिक वाटर बनाने में भी सहायक होता है। जिस प्रकार से ये तितली इस फूल से नेक्टर ग्रहण कर रही है, इस फूल से रस प्राप्त कर रही है, कितना सुंदर दृश्य है, आप देख पा रहे होंगे मित्रों। ये बहुत अच्छा प्लांट है, हर दृष्टि से हमारे पित्त के डिसऑर्डर्स को ठीक करने वाला प्लांट है। भूख ना लगती हो, digestive_disorders को भी ठीक करने का कार्य करता है और इसका काढ़ा libido को बढ़ाने वाला होता है। अगर किसी इंसेक्ट ने या स्नेक ने बाइट कर लिया है तो आप इसके पत्र का पेस्ट लगा दीजिए और घाव को धो दीजिए काढ़ा बनाकर, उसमें भी बहुत अच्छा लाभ करता है। इसके अंदर पाई जाने वाले कई प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट्स, पॉलीफिनोलिक कंपाउंड आसानी से पॉइजन को न्यूट्रलाइज करने का कार्य करते हैं। काफ़ी अच्छे इसके थेराप्यूटिक बेनिफिट्स हैं, इफ़ेक्टिव है, सेफ़ है और आसानी से मिल जाता है। आप इसको गमले में लगा सकते हैं, देखने में सुंदर लगता है और विशेष केयर की आवश्यकता भी नहीं होती है।
ईजीली प्रोपेगेट होता रहता है। Asteraceae कुल का प्लांट है, प्रोपेगेशन की ज़्यादा समस्या नहीं होती है। गमले में लगाएंगे तो बहुत सुंदर लगता है और आपके स्वास्थ्य का संरक्षण करता है। घरों में, गमलों में अच्छे औषधीय गुणों के लिए आप लगा सकते हैं। मसल्स को रिलैक्स करने वाला होता है। एंटी एजिंग, एंटी रिंकल, इन सब एक्टिविटी के लिए भी स्किन के ऊपर आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। नेचुरल cosmetic का कार्य करता है आपके अच्छे बालों के लिए, आपके digestive disorders के लिए। इसके अंदर मित्रों diabetes को भी हील करने की क्षमता होती है। लीवर के, पेनक्रियाज के स्टिमुलेशन के माध्यम से diabetes को कंट्रोल करने में भी सहायक होता है। हमारे बॉडी के एंडोक्राइन सिस्टम को भी रेगुलेट करते हुए कई प्रकार के हार्मोन से जुड़े हुई समस्याएं, autoimmune disorders, neurodegenerative disorders, उनको हील करने का कार्य करता है। नेचुरल life के साथ आप अगर कनेक्ट रहते हैं तो न केवल आपको अच्छे स्वास्थ्य की प्राप्ति होती है, बल्कि आप निरोग रहकर समाज के लिए, सोसाइटी के लिए और अच्छा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। नेचर के गिफ्ट को आपको संजोना है, आपको संरक्षित करना है और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। अपने और अपने सगे संबंधियों, मित्रों के अच्छे स्वास्थ्य के संरक्षण के लिए आप जानकारी को अवश्य साझा करें ताकि वो भी इससे लाभ प्राप्त कर सकें। इन्हीं मंगल कामनाओं के साथ कल सुबह साढ़े छः बजे फिर एक नए प्लांट के समाधान के साथ आपके साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि नित्य आने वाली जानकारी आपको मिलती रहे। प्रणाम, नमस्कार।